जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज का वीडियो क्लास 11 बोर्ड एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंटफुल होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में हम क्लास 11 बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने वाले 5 मार्क्स में जितने भी Question पूछे जाएंगे इन सभी Important Question करेंगे, जो कि क्लास 11 बोर्ड एग्जाम के लिए काफी ज्यादा यूजफुल होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरा एक ही रिक्वेस्ट है कि यदि आप क्लास 11 बोर्ड में 5 मार्क्स वाले जो Question पूछा जाएगा उनमें पूरा में पूरा मार्क्स लाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यहाँ पे तीनों सेट में जो Important Question पूछा गया 5 मार्क्स वाले वो सभी Important Question इस वीडियो में करा दिया गया है, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा वीवीआई होने वाले हैं। तो चलिए आज की सुपर फास्ट वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट Question फ्रेंड जो कि आपके स्क्रीन पर है कि मृदा अपरदन क्या है, इसके रोकथाम के उपाय लिखे। यानी आपको बताना है ये जो मृदा अपरदन है ये क्या है, इसके रोकथाम के कौन-कौन से उपाय हैं वो आपको बताना है। तो चलिए इस Question का आंसर हम लोग पॉइंट बाय पॉइंट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं फ्रेंड कि मृदा अपरदन कहते किसको हैं। तो इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स हो जाएगा बहते हुए जल, वायु एवं किसी अन्य कारण से मिट्टी के ऊपरी परत का अपने स्थानों से हटना मृदा अपरदन कहलाता है। यानी कहने का मतलब यह है कि फ्रेंड कि बहते हुए जल, वायु एवं किसी अन्य कारणवश मिट्टी के जो ऊपरी परत होता है वो अपने स्थानों से जब हटता है तो उसे मृदा अपरदन कहते हैं। मृदा अपरदन से मिट्टी की उर्वरक शक्ति नष्ट हो जाती है। दोस्तों मृदा जब अपरदन होता है तो मिट्टी का जो उर्वरक शक्ति है वो नष्ट हो जाती है। अब हम लोग जानते हैं कि मृदा अपरदन को रोकथाम के क्या उपाय हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ है मृदा अपरदन को रोकने के निम्नलिखित उपाय हैं। तो चलिए पॉइंट बाय पॉइंट हम लोग जानते हैं कि मृदा अपरदन को कैसे रोका जा सकता है। फर्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स कि वृक्षों को अधिक से अधिक मात्रा में लगाना चाहिए। यानी दोस्तों पेड़ पौधे वृक्ष को है वो हमें अधिक से अधिक लगाना चाहिए ताकि मृदा अपरदन को रोका जा सके। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स कि अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पशुओं की अत्यधिक चराई पर रोक लगाया लगाना चाहिए। यानी दोस्तों अत्यधिक वर्षा जहाँ पे होता है वैसे क्षेत्रों में पशुओं को अत्यधिक चराई नहीं करनी चाहिए, वैसे क्षेत्रों में पशुओं को अत्यधिक चराई पर रोक लगाना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट बोल रहा है फ्रेंड्स कि पहाड़ी इलाकों या ढलान वाले क्षेत्रों में सीढ़ीनुमा खेती करनी चाहिए। यानी दोस्तों पहाड़ी क्षेत्रों में जो है वो सीढ़ीनुमा कृषि करनी चाहिए एवं समुच्च रेखीय जुताई करनी चाहिए। अगला पॉइंट है फ्रेंड्स कि खेतों के चारों ओर रक्षक मेखला तैयार करनी चाहिए। दोस्तों खेतों के चारों ओर है वो रक्षक मेखला तैयार करना चाहिए। काफी ज्यादा Important Question है फ्रेंड्स कि मृदा अपरदन क्या है और इसके रोकथाम के क्या उपाय हैं। तो काफी सुंदर सा आंसर है फ्रेंड्स, तो आप लोग इन सभी Question आंसर को अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। अगला Question 2 में दिया गया फ्रेंड्स जो कि काफी वीवीआई Question आपके एग्जाम्स के लिए कि भारतीय किसानों के लिए मानसून एक जुआ है, व्याख्या करें। यानी आपको पता नहीं जो भारतीय किसान है उन किसानों के लिए मानसून जो है वो एक जुआ है, तो कैसे, आपको उसके बारे में पूरा डिटेल से लिखना है। तो चलिए इस Question का आंसर हम लोग करते हैं। भारत एक कृषि प्रधान देश है ना दोस्तों, जो भारत हमारा जो देश है वो एक कृषि प्रधान देश है। भारत में 70% जनता पूरी तरह मानसून पर निर्भर है। दोस्तों भारत में 70% जनता जो है वो सिर्फ मानसून पर निर्भर है। देश के कुछ बड़े किसानों के पास सिंचाई के साधन उपलब्ध है, जबकि छोटे गरीब, छोटे एवं गरीब किसान मानसून पर निर्भर है। यानी कहने का मतलब ये है फ्रेंड कि देश के कुछ ऐसे बड़े किसान हैं जिनके पास सिंचाई के तो साधन उपलब्ध है, लेकिन छोटे और जो गरीब किसान होते हैं वो, वो सभी किसान सिर्फ मानसून पर निर्भर होते हैं।
आगे बोला फ्रेंड्स कि मानसून का आगमन पूरे देश में अलग अलग समय पर होता है। यानी दोस्तों मानसून का जो आगमन है वो पूरे देश में अलग अलग समय पर होता है। कहीं आवश्यकता से अधिक वर्षा होती है तो कहीं सूखा पड़ जाता है। तो दोस्तों कहीं पे आवश्यकता से अधिक वर्षा हो जाती है और कहीं पे वर्षा नहीं होती है, जिसके कारण सूखा पड़ जाता है। इस प्रकार से देखा जाए तो भारतीय किसानों के लिए मानसून एक जुआ है, क्योंकि जिस वर्ष मानसून अच्छा होता है उस वर्ष वर्षा भी अच्छा होता है और जिस वर्ष मानसून अच्छा नहीं होता है उस वर्ष वर्षा भी अच्छा नहीं होता है। कहने का मतलब ये फ्रेंड कि जिस वर्ष मानसून अच्छा होगा उस वर्ष वर्षा भी अच्छा होगा और फसल का उत्पादन भी अच्छा होगा, और जिस वर्ष वर्षा नहीं होगा उस वर्ष मानसून भी अच्छा नहीं होगा और फसल का उत्पादन भी अच्छा नहीं होगा, जिसके कारण फसल का उत्पादन नहीं होता है। यानी दोस्तों मानसून अच्छा नहीं होगा और वर्षा अच्छा नहीं होगा तो फसल का अच्छा उत्पादन भी नहीं होगा। इस प्रकार से देखा जाए तो भारतीय किसानों के लिए मानसून एक जुआ है। तो ये प्यारा सा सुंदर सा आंसर था फ्रेंड्स कि भारतीय किसानों के लिए मानसून एक जुआ है, तो कैसे जुआ है। तो काफी Important Question फ्रेंड्स, इस Question का आंसर आप लोग अच्छी तरीके से ही पढ़ लीजिएगा एक बार। अगला Question थ्री में दिया है फ्रेंड्स कि तमिलनाडु के तटीय प्रदेशों में जाड़े के मौसम में अधिक वर्षा क्यों होती है। यानी आपको बताएं ये जो तमिलनाडु के तटीय प्रदेश है वहां पर जाड़े के मौसम में जो अत्यधिक वर्षा होती है वो किस कारण से होती है, वो आपको पूरा डिटेल में लिखना है। तो चलिए इस Question का आंसर हम लोग करते हैं। भारत में मानसून प्रत्येक वर्ष जून महीने से शुरू होती है। यानी दोस्तों भारत में जो मानसून का है वो आगमन प्रत्येक वर्ष एक जून को शुरू होता है। पहले सबसे पहले मानसून का आगमन कौन सा राज्य में होता है फ्रेंड? तो केरल में होता है एक जून को। यह मानसून दक्षिण भारत से होते हुए उत्तर भारत के राज्यों में भारी वर्षा कराती है। यानी दोस्तों ये जो मानसून है वो दक्षिण भारत से होते हुए उत्तर भारत के सभी राज्यों में भारी मात्रा में वर्षा कराती है तथा सितंबर से अक्टूबर के बाद भारतीय मानसून वापस लौटना प्रारंभ कर देती है। यानी कहने का मतलब ये फ्रेंड कि जब मानसून का आगमन होता है उसके बाद सितंबर से अक्टूबर महीने में भारतीय जो मानसून है वो वापस लौटना प्रारंभ कर देती है तथा नवंबर के बाद मानसून दक्षिण भारत तक आ जाती है। यानी दोस्तों नवंबर महीने तक है जो है वो मानसून वो दक्षिण भारत तक आ जाती है। अतः सर्दियों के समय में उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें समुद्र की ओर बहती है। यानी दोस्तों सर्दियों के समय में जो उत्तर पूर्वी व्यापारिक पवनें हैं वो समुद्र की ओर बहती है, इसलिए देश के ज्यादातर इलाकों में शुष्क मौसम होता है। तमिलनाडु के तटीय प्रदेशों में अधिक वर्षा इन्हीं पवनों से प्राप्त होता है, क्योंकि वहां पर यह पवनें समुद्र तल से स्थल तरफ की स्थल की ओर बहती है। तो ये दोस्तों Question नंबर थ्री का आंसर था कि तमिलनाडु तटीय प्रदेशों में जाड़े के मौसम में अधिक वर्षा क्यों होती है। फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी वीडियो जितने भी Question बताए जा रहे हैं ये सभी Question आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा यूजफुल हैं, तो प्लीज आप इन सभी Question को अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट Question फोर में दिया है फ्रेंड्स कि भारतीय मानसून की तीन विशेषता बताइए। यानी आपको पता नहीं जो भारतीय मानसून है इसकी क्या विशेषताएं होती है, उसमें से आपको तीन विशेषता को बताना है। तो चलिए इस Question का आंसर हम लोग करते हैं, काफी ज्यादा Important Question फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि मानसून आखिर कहते हैं किसको है। तो मानसून शब्द की उत्पत्ति अरबी भाषा मौसमी से हुई है। यानी दोस्तों मानसून जो शब्द है इसकी उत्पत्ति जो हुई है वो अरबी भाषा मौसमी से हुई है, जिसका अर्थ मौसम के अनुसार ऋतु में परिवर्तन होता है। यानी दोस्तों मौसम का जो अर्थ होता है वो ऋतु के अनुसार मौसम में परिवर्तन होता है।
अब हम जानते हैं फ्रेंड्स कि भारतीय मानसून की क्या क्या विशेषताएं होती है। तो भारतीय मानसून की तीन विशेषताएं निम्नलिखित है। पहला जो विशेषता है फ्रेंड्स वो है भारत में मानसून की शुरुआत केरल से एक जून से होती है ना दोस्तों। भारत में जो मानसून की शुरुआत होती है वो केरल में एक जून से होती है। देश के कुछ भागों में वर्षा कुछ समय बाद शुरू होती है ना दोस्तों। देश के कुछ ऐसे भाग हैं जहाँ पे वर्षा कुछ समय बाद शुरू होती है, जबकि कहीं कहीं पहले शुरू होती है, इसलिए किसानों को या तो लाभ होता है या फिर हानि। तो ये पहला विशेषता फ्रेंड कि भारतीय मानसून की क्या विशेषताएं होती है। नेक्स्ट विशेषता को हम लोग जानते हैं फ्रेंड्स। अगला पॉइंट दिया गया है कि भारतीय मानसून से जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी एवं गुजरात से असम तक पूरे भारत में वर्षा जल प्राप्त होता है। दोस्तों भारतीय मानसून के द्वारा जम्मू कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी एवं गुजरात से लेकर के असम तक पूरे भारत में भारतीय मानसून के द्वारा ही जल प्राप्त होता है। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स कि भारतीय मानसून का समय से पहले आना। दोस्तों यानी भारतीय मानसून जो है उसका समय से पहले आना, समय से जाना, लंबे समय तक रहना यहाँ के लोगों के जनजीवन को काफी ज्यादा प्रभावित करता है। तो काफी ज्यादा Important Question फ्रेंड्स आपके एग्जाम्स के लिए कि भारतीय मानसून की क्या विशेषताएं होती है। फ्रेंड्स जिन भाई और बहनों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को तहे दिल से धन्यवाद, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यार प्लीज आप अपने सुंदर से हाथों से इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि Question को टाइपिंग करने में काफी ज्यादा मेहनत लगता है फ्रेंड्स। अगला Question फाइव में दिया है फ्रेंड्स जो कि काफी Important Question आपके एग्जाम्स के लिए कि भारत के विशाल मैदान की ऊंचावच की भिन्नता के आधार पर संक्षिप्त वर्णन करें। यानी को बताना जो भारत का विशाल मैदान है इसकी ऊंचावच की भिन्नता के आधार पर आपको संक्षिप्त रूप में वर्णन करना है। तो चलिए इस Question के आंसर हम लोग पॉइंट बाय पॉइंट करते हैं। भारत का विशाल भारत का विशाल मैदान 24 किलोमीटर लंबा है। यानी दोस्तों भारत का जो विशाल मैदान है वो 24 किलोमीटर लंबा हिमालय के दक्षिण में फैला हुआ है। इसका क्षेत्रफल 7 लाख वर्ग किलोमीटर है। दोस्तों भारतीय विशाल मैदान की जो क्षेत्रफल है वो 7 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। ऊंचावच के आधार पर इसे चार भागों में बांटा गया है। दोस्तों ऊंचावच के जो आधार पर है वो इसे चार भागों में बांटा गया है। कौन कौन से भाग है तो चलिए पॉइंट बाय पॉइंट हम लोग जानते हैं। पहला भाग है फ्रेंड की भाबर। तो अब जानते हैं कि भाबर किसे कहते हैं। तो शिवालिक हिमालय की गिरिपद में सिंधु से लेकर तीस्ता नदी तक बने समतल मैदान को भाबर कहते हैं। यानी कहने का मतलब यह फ्रेंड कि शिवालिक हिमालय के जो गिरिपद है वहाँ जो सिंधु नदी है वहां से लेकर तीस्ता नदी तक जो समतल मैदान बना हुआ है उसको भाबर कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट दिया गया फ्रेंड्स की तराई। आप जानते हैं कि तराई किसे कहते हैं। तो भाबर के दक्षिण में पांच से तीन किलोमीटर चौड़ी दलदली क्षेत्रों को तराई कह, कहा जाता है। यानी कहने का मतलब ये फ्रेंड कि भाबर के जो दक्षिण क्षेत्र है वहां पे पांच से तीन किलोमीटर जो दलदली क्षेत्र है उसको तराई कहा जाता है। अगला पॉइंट दिया गया फ्रेंड्स की बांगर। आप जानते हैं कि बांगर किसे कहते हैं। तो नदियों द्वारा लाए गए पुराने जलोढ़ मिट्टी से बनी मैदान को बांगर कहा जाता है। अगला पॉइंट जो दिया गया फ्रेंड्स वो दिया गया कि खादर। तो जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा कि नदी द्वारा बहाकर लाई गई नवीन जलोढ़ मिट्टी से मिट्टी को खादर कहा जाता है। तो फ्रेंड्स काफी ज्यादा Important Question है आपके एग्जाम्स के लिए कि भारत के पश्चिम मैदान की ऊंचावच की भिन्नता के आधार पर संक्षिप्त वर्णन करें। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन पर प्रेस कर ले, क्योंकि मैं आपके लिए आगे भी Important Question को लाता रहूंगा।